आज हम आप लोगों को अंतः कंकाल की सन्धियाँ अथवा joints of endoskeleton के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। तो वह स्थान जिस पर दो या दो से अधिक अस्थियां मिलती हैं उसे अस्थि संधि या आर्टिकुलेशन कहा जाता है। यानी ऐसा स्थान जहां पर दो या दो से अधिक अस्थियां मिल जाती हैं, जुड़ जाती हैं, उस स्थान को आर्टिकुलेशन या अस्थि संधि कहते हैं। और जोड़ों से संबंधित अध्ययन को आर्थोलॉजी कहा जाता है। और जोड़ों से संबंधित जो अध्ययन किया जाता है उसे आर्थोलॉजी कहते हैं। तो हम लोग चल फिर सकें, हिल डुल सकें, इसके लिए हमारी अस्थियां या हड्डियां अनेक खंडों की बनी होती हैं और ये खंड आपस में जुड़े होते हैं। जहां पर ये जोड़ होते हैं वहां से हम अपने शरीर के विभिन्न भागों को हिला डुला सकते हैं। इन्हीं जोड़ों को अस्थि संधि कहा जाता है अथवा संधियां कहा जाता है। इसीलिए परिभाषा में कहा गया है कि वह स्थान जिस पर दो या दो से अधिक अस्थियां मिलती हैं उसे ही अस्थि संधि या आर्टिकुलेशन कहा जाता है। तो गति की प्रकृति के आधार पर अस्थि संधियां तीन प्रकार की होती हैं। यानी गति की प्रकृति जो है उसके आधार पर अस्थि संधियों को तीन भागों में बांटा गया है। पहला पूर्ण या चल संधि, दूसरा अपूर्ण संधि और तीसरा अचल संधि। तो पहला है पूर्ण या चल संधि। तो हमारे अस्थि पंजर की बहुत सी संधियां पूर्ण रूपेण चल होती हैं। जो हमारा पूरा अस्थि पंजर है इसकी बहुत सी ऐसी संधियां हैं, बहुत से ऐसे जोड़ हैं जो पूर्ण रूपेण चल होती हैं। मतलब पूर्ण संधियां या चल संधियां स्वतंत्रता पूर्वक हिल डुल सकती हैं। जो पूर्ण संधि होती है, जो चल संधि होती है, वो स्वतंत्रता पूर्वक हिल डुल सकती है। इस प्रकार की दोनों हड्डियों के सिरों के बीच में एक संकरा स्थान बचा रहता है। जैसे दोनों हड्डियां आप देख रहे हैं तो इनके दोनों के बीच में देखिए एक खाली स्थान बचा हुआ है, एक सकरा स्थान बचा हुआ है। और ये पूरी दोनों हड्डियां जो हैं एक संधि संपुट या लिगामेंट से बने कैप्सूल में या ज्वाइंट कैप्सूल में बंद रहती हैं। और जो संपुट है, कैप्सूल है, इसके भीतर दोनों हड्डियों के बीच सकरे स्थान में एक चिपचिपा गाढ़ा तरल भरा होता है। जो स्थान बचा हुआ है इस सकरे स्थान में एक चिपचिपा सा गाढ़ा सा तरल भरा होता है। इस स्थान को साइनोवियल या संधि गुहा कहा जाता है। जो स्थान है इसको साइनोवियल या संधि गुहा कहते हैं या ज्वाइंट कैविटी कहा जाता है। और जो इसमें गाढ़ा तरल भरा रहता है उस गाढ़े तरल को साइनोवियल तरल कहा जाता है, यानी साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। गुहा के चारों तरफ या चारों ओर एक महीन तंतुमय साइनोवियल कला है या साइनोवियल मेम्ब्रेन है, जैसा कि आप लोगों को चित्र में दिख भी रहा है। संधि स्थान पर हड्डियां पारस्परिक घर्षण के बिना ही हिल डुल सकती हैं। अब जहां पर जोड़ है, जोड़ के स्थान पर आपस में बिना मिले ही, बिना जुड़े ही, यानी बिना घर्षण के ही हिल डुल सकती हैं। तो चल संधियों को पांच भागों में बांटा गया है। पहला है kanduk khalika sandhi, ball and socket joint. तो kanduk khalika sandhi के अंतर्गत ये ऐसी संधियां हैं, इनमें एक हड्डी का गेंद या कंदुक या बॉल जो होता है, जो गोल उभार जैसा होता है, उसका सिरा दूसरी हड्डी के प्याले नुमा गड्ढे में या खलिका में फिट हो जाता है। कहने का मतलब ये है कि इसमें एक अस्थि का सिरा प्याले नुमा तथा दूसरे का सिरा गेंद की तरह से होता है। जो kanduk khalika sandhi होती है, इसमें एक हड्डी जो है उसका सिरा प्याले नुमा होता है और दूसरी हड्डी का सिरा गेंद के जैसा होता है, गेंद के जैसा यानी कंदुक जैसा होता है, गोल सा बिल्कुल। गेंद नुमा सिरा प्याले नुमा गड्ढे में फिट बैठता है। जो गेंद नुमा सिरा होता है वो प्याले नुमे गड्ढे में फिट बैठ जाता है। उभरे सिरे वाली हड्डी चारों ओर घूम सकती है। जो उभरे सिरे वाली हड्डी है वो चारों तरफ घूम सकती है, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। और मेखलाओं के साथ पादों की संधियां ऐसी ही होती हैं। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो गोल सिरे वाली अस्थि चारों ओर घुमाई जा सकती है। जो गोल सिरे वाली हड्डी है उसको हम चारों ओर घुमा सकते हैं और जो मेखलाएं होती हैं उनके पादों की संधियां बिल्कुल ऐसे ही होती हैं। फिर आते हैं दूसरी पर। दूसरी है कब्जा संधि या Hinge Joints. तो कब्जा संधि ऐसी संधि में एक हड्डी के सिरे का उभार दूसरी हड्डी के गड्ढे में फिट हो जाता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है। इसमें क्या होता है कि एक हड्डी के सिरे का उभार दूसरी हड्डी के गड्ढे में फिट हो जाता है कि उभरे सिरे वाली हड्डी किवाड़ की भांति, जैसे किवाड़ होता है, केवल एक ही दिशा में पूरी पूरी मुड़ सकती है। कहने का मतलब ये हुआ कि जो कब्जा संधि होती है, जो Hinge Joints होते हैं, इस संधि में एक अस्थि के सिरे का उभार दूसरी अस्थि के गड्ढे में इस प्रकार से फिट होता है कि उभरे सिरे वाली जो अस्थि है, जो हड्डी है, उस किवाड़ की भांति केवल एक ही दिशा में खुलती है। जैसे किवाड़ एक दिशा में खुलता है, बिल्कुल उसी तरह से एक दिशा में खुलती है। कोहनी, घुटने तथा अंगुलियों के पोरों पर ऐसी संधियां पाई जाती हैं। अब कब्जा संधि कहाँ पाई जाती है? तो जो हमारी कोहनी होती है, जो हमारे घुटने होते हैं, जो हमारी उंगलियां होती हैं, इनके पोरों पर बिल्कुल इसी तरीके की संधियां पाई जाती हैं। आते हैं अगली संधि पर। तो अगली संधि है धुराग्र या खूंटीदार संधियां, पाइवट जॉइंट्स। तो ऐसी संधि में एक हड्डी धुरी की भांति स्थिर रहती है, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है। ऐसी जो संधियां होती हैं, ऐसे जो जोड़ होते हैं, उसमें एक हड्डी धुरी की तरह स्थिर रहती है तथा दूसरी हड्डी अपने गड्ढे द्वारा इसके ऊपर फिट होकर इधर उधर गोलाई में घुमाई जा सकती है। मतलब इसमें एक अस्थि धुरी के समान स्थिर रहती है, एक जगह पर रुकी रहती है, और जो दूसरी अस्थि होती है वो अपने गड्ढे द्वारा इसको चारों ओर घुमाती है या घुमा सकती है। हमारे कशेरुक दंड में एटलस कशेरुका जो होती है बिल्कुल ऐसी ही संधि होती है या खूंटीदार संधि होती है। फिर आते हैं अगले पर, सैंडल संधि। सैंडल संधि में क्या है, यह kanduk khalika sandhi जैसी होती है। जैसे पहले संधि हमने बताई थी बाल वाली, बिल्कुल उसी संधि जैसी होती, वैसे ही जोड़ होता है, लेकिन इसमें कंदुक, कंदुक मतलब बॉल, और खलिका यानी सौ कम विकसित होते हैं। जो बॉल है वो कम विकसित होते हैं, खलिका जो होती है वो कम विकसित होती है, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। अतः बाल वाली हड्डी चारों ओर अच्छी तरह नहीं घूमती है। अंगूठे की मेटाकार्पल और कार्पल के बीच ऐसी ही संधियां पाई जाती हैं। जो हमारा अंगूठा है उसकी मेटाकार्पल और कार्पल के बीच जो संधियां होती हैं, जो जोड़ होते हैं, वो बिल्कुल ऐसे ही होते हैं। इसी कारण अंगूठा और अन्य अंगुलियों की अपेक्षा अधिक इधर-उधर घुमाया जा सकता है। इसी कारण जो हमारा अंगूठा होता है वो अन्य अंगुलियों की अपेक्षा, अन्य अंगुलियों की तुलना में अधिक इधर-उधर घुमाया जा सकता है। अर्थात जो सैंडल joints होते हैं, जो काठी संधि होती है, यह संधि कंदुक खलिका के समान ही होती है, लेकिन इसमें कंदुक व खलिका दोनों ही कम विकसित होते हैं, उसमें ज्यादा विकसित थे, अतः इसमें अस्थि चारों ओर अच्छी तरह से नहीं घूम पाती है। जो अंगूठे की मेटाकार्पल और कार्पल अस्थियां हैं, जहां पर joints हैं, वो बिल्कुल ऐसे ही होते हैं। फिर आते हैं अगली संधि पर। अगली संधि है फिसलने वाली या विसर्पी संधि या ग्लिडिंग joints. तो इसमें संधि स्थान पर दोनों अस्थियां एक दूसरे पर फिसल सकती हैं। जो प्रसार है, जो विसर्पी संधियां हैं, ये ऐसी संधि हैं, इस संधि में संधि स्थान पर हड्डियां एक दूसरे पर आगे पीछे या इधर उधर फिसल सकती हैं, जैसा कि आप लोग चित्र में देख सकते हैं। उदाहरण के लिए अगर विसर्पी संधि के उदाहरण देखा जाए तो जंघा की जो टिबिया फिबुला है और जो रेडियो अल्ना होती है कलाई की, तो इनके बीच में विसर्पी संधियां ही पाई जाती हैं। चलिए अब आते हैं अचल संधि पर या अपूर्ण संधि पर। तो इस प्रकार की अस्थि संधि में संधि बनाने वाली अस्थियों के बीच साइनोवियल संपुट और स्नायु नहीं पाए जाते हैं। साइनोवियल संपुट के स्थान पर उपास्थि की एक पतली पट्टी पाई जाती है, जिसके कारण इस जोड़ को बनाने वाली अस्थियों में थोड़ी सी गति हो सकती है, यानी ये थोड़ी सी गति करती हैं, ज्यादा गति नहीं कर सकती हैं। कशेरुकों के बीच की संधियां तथा इलियम और सैक्रल कशेरुकाओं की अनुप्रस्थ प्रवर्धों के बीच इस प्रकार की संधियां पाई जाती हैं। अंश तथा श्रोणि मेखला की कुछ संधियों में भी इसी प्रकार की संधियां होती हैं। चलिए अब आते हैं अचल संधियों पर। तो अचल संधियों के अंतर्गत इस संधि को बनाने वाली अस्थियां इस प्रकार से जुड़ी होती हैं कि इनमें थोड़ी सी भी गति नहीं हो सकती है, यानी किंची मात्र भी गति नहीं होती है। इस संधि को बनाने वाली अस्थियां आपस में बहुत पास-पास स्थित होती हैं, जैसे हमारी करोट की अस्थियां आरी के दरातों वाली संधियों से जुड़ी रहती हैं। इन संधियों को आसानी से खोला नहीं जा सकता। मेखलाओं की अस्थियों में भी कुछ ऐसे ही जोड़ पाए जाते हैं। तो अपूर्ण जो अल्पचल संधियां हैं ये थोड़ी सी हिल डुल सकती हैं, और जो अचल संधियां हैं ये बिल्कुल हिल डुल ही नहीं सकती हैं, उसी जगह पर स्थिर रहती हैं।
तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन उसकी जानकारी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।